Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए प्रतिशत के क्वेश्चन लेकर के आया हूं, तो पूरा वीडियो आपको देखना है। प्रश्न क्या कह रहा है, 550 का 20% कितना है। आसानी से निकाल सकते हो, लेकिन क्या सभी प्रश्न आसानी से हो पाएंगे? 550 का 20% आसानी से निकाल सकते हो भाई। 550 का 20%, 20% का मतलब बटे में 100, दो जीरो से दो जीरो कट गए, 55 का मल्टीप्लाई 2 से कर दो, 110 हो जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। लेकिन आपको ऐसे कब कर पाओगे, जब इस तरीके का सवाल हो, ठीक है, तभी तो कर पाओगे। अब मैं आपको एक फॉर्मूला लिख रहा हूं, उसको नोट करिए। प्रतिशत, प्रतिशत गुने संख्या, प्रतिशत गुने संख्या बटे में 100, ठीक है। और एक चीज, प्रश्न में कभी-कभी कम पूछा जाएगा, अगर कम दिया गया है तो 100 में से माइनस करेंगे, और अद-, अगर अधिक दिया गया है तो 100 में प्लस करेंगे, ठीक है। इतना क्लियर है। प्रतिशत गुने संख्या बट्टे 100, याद रखना। अब प्रतिशत गुने संख्या बट्टे 100 अगर मैं इसे करता हूं, प्रतिशत वैल्यू मेरी कितनी है 20, संख्या मेरी कितनी है 550 बट्टे 100, दो जीरो से दो जीरो गए, 55 का 2 से मल्टीप्लाई 110 हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पे 110 मेरा सही जवाब है, जो कि पहले ऑप्शन में। अब हम आगे और जो क्वेश्चन करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 75 किस संख्या का 20% है। ऐसे क्वेश्चन ही तो परेशान करते हैं। और मैंने जो फॉर्मूला आपको बताया वो है प्रतिशत, प्रतिशत गुने संख्या डिवाइडेड बाई 100, यही फॉर्मूला तो है। अब यहां पे मेरे पास प्रतिशत मुझे पता है, वो संख्या नहीं पता क्या है, जो संख्या से मैं पहले निकाला था वो नहीं पता। पहले मुझे ये संख्या निकालनी पड़ेगी। पहले मुझे क्या करना है, पहले मुझे ये संख्या निकालनी है, तभी तो मैं कर पाऊंगा प्रश्न को। या फिर मैं क्या करूं, 100 गुने संख्या, 100 गुने संख्या बटे में प्रतिशत, फॉर्मूले में फेरबदल कर लूं, 100 को ऊपर ले जाऊं, प्रतिशत को मैं क्या करूं, नीचे आ जाऊं लेके, ठीक है। चलो 100 इंटू संख्या 75, ठीक है, प्रतिशत कितना है 20% है, 20 से कटा दूंगा 5 बार में, 5 का 75 का मल्टीप्लाई हो जाएगा 375। कितना हो गया 375 हो गया। अब मुझसे यह कहा गया था कि जो 75 है वो किस संख्या का 20% है, 375 का 20% है। ये जो 75 है ना, ये 375 का 20% है। अब चाहो तो निकाल के देख लो, 375 का 20% निकाल के देख लो। 20% परसेंट का मतलब बटे में 100। देखो 25 से कटेगा बीस से कटा लेते हैं, बीस से कम बीस, बीस से पांच बार में, ठीक है, बीस से कम बीस, बीस पंजे सौ, पांच बार में कट गया। पांच से, से कटा लो, पांच सत्ते पैंतीस, दो बचेगा पच्चीस, पांच पच्चीस पच्चीस, पिचहत्तर बार में गया तो पिचहत्तर ही तो है हमारे पास। ये जो पिचहत्तर है किस संख्या का बीस परसेंट था ना, तीन सौ पिचहत्तर का था। किसका? तीन सौ पिचहत्तर। बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। समझ में आ गया ना सभी को? अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दो सौ पच्चीस ग्यारह सौ पच्चीस का कितना प्रतिशत है? भाई बेहतरीन सवाल। पहले तो मैं वो फॉर्मूला लिखूंगा जो मैंने आपको बताया, प्रतिशत गुने संख्या बट्टे सौ, यही तो मैंने फॉर्मूला आपको बताया, यही फॉर्मूला मैंने आपको बताया। अब इस फॉर्मूले में आप क्या करोगे, फॉर्मूले को पलट दोगे। फॉर्मूले को आप क्या करोगे, पलट दोगे। या प्रतिशत नहीं पता आपको कितना है तो इसमें से आप एक एक प्रतिशत रख के चेक करोगे तब मालूम होगा, तो उसमें तो लग जाएगा बहुत सारा समय। उसमें क्या लग जाएगा, उसमें लग जाएगा बहुत सारा समय। ये बात आप अच्छे से जानते हैं। जब समय लग जाएगा तो मैं क्या करूंगा, ये जो मेरे पास है ना फॉर्मूला, इसी से मैं आपको हल कर देता हूं। इसी से मैं क्या करता हूं, हल कर देता हूं। अब मैं कैसे निकालूंगा, चलिए, मेरे पास दो सौ पच्चीस ग्यारह सौ पच्चीस का कितना प्रतिशत है मुझे नहीं पता। मैं इसी फॉर्मूले को बदल फिर बदल कर लेता हूं। ये जो सौ है ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है, ये सौ मेरा ऊपर आ गया, इंटू ये क्या हो गया मेरे पास दो सौ पच्चीस है ना, दो सौ पच्चीस, ये दो सौ पच्चीस आ गया। और ये किस संख्या का दो सौ पच्चीस, ग्यारह सौ पच्चीस का है। अब इसी से कटा लीजिए, बस सवाल खत्म हो जाएगा। चलो अगर मैं इसको कटाता हूं ना तो दो सौ पच्चीस से क्या ग्यारह सौ पच्चीस कटेगा, दो सौ पच्चीस से ग्यारह सौ पच्चीस पांच बार में कट जाएगा, पांच बार में गया, और पांच से सौ कटा दूंगा बीस बार में, यानी कि बीस परसेंट का रेट है। प्रतिशत कितना प्रतिशत है, बीस परसेंट का, बीस परसेंट है। चाहो अब सॉल्व करके देखेंगे, प्रतिशत में कितना रख देता हूं, बीस परसेंट। संख्या मेरी कितनी थी, ग्यारह सौ पच्चीस थी, बटे में कितना सौ, बीस से सौ कटा दूंगा पांच बार में, पांच से इसको कटा देता हूं, पांच दूने का दस, एक बचेगा बारह, पांच दूने का दस, दो बचेगा पच्चीस, पांच बचे पच्चीस, दो सौ पच्चीस निकल के आ गया, दो सौ पच्चीस ही हमें दे रखा था, दे रखा था कि नहीं, तो रेट हमारा बीस परसेंट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, वह संख्या जो आठ सौ पचास से पच्चीस परसेंट अधिक है। क्या सवाल, बेहतरीन सवाल। चलिए, प्रतिशत प्रतिशत गुने संख्या डिवाइडेड बाई सौ, ठीक है। अब मैंने आपको सबसे पहले एक चीज बता दी थी, अगर कम की बात कहेगा तो सौ में से कम करके लिखेंगे, अधिक की बात कहेगा तो सौ में जोड़ के लिखेंगे, बोला था मैंने, ठीक है, ये बात क्लियर है सभी को, बोला था। अब बोला पच्चीस परसेंट अधिक है तो सौ में पच्चीस जोड़ के लिखेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस इंटू प्रतिशत कितना हो जाएगा, सौ में पच्चीस जोड़ के लिखेंगे तो प्रतिशत एक सौ पच्चीस, ये आठ सौ पचास है संख्या, बट्टे में कितना सौ। अब इसको कटा लो, पच्चीस से ये पांच बार में कटेगा, पच्चीस से ये चार बार में कटेगा, ठीक है। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लेता हूं, पहले पांच का जीरो में करेंगे तो जीरो, पांच पच्चे पच्चीस का पांच, कैरी का दो, पांच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, डिवाइडेड बाई चार, चार से कटाऊंगा, चार एक कम चार, दो बचेगा पच्चीस, चार छह चौबीस, एक बचेगा दस, चार दूने का आठ, एक चार दूने का आठ, दो बच रहा नहीं जा रहा, बीस हो जाएगा, चार पंजे बीस, एक सौ बासठ पॉइंट पांच। ये है प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? अब फॉर्मूला भी मैंने आपको आसानी से बताया हुआ है, तरीका भी मैं आपको करके आसानी से बता रहा हूं, तो आपको कोई समस्या यहां पे नहीं आनी चाहिए। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वह संख्या जो चौदह सौ का पंद्रह परसेंट कम है। भाई प्रतिशत बराबर फॉर्मूला मैं यहां पे लिख देता हूं, प्रतिशत गुने संख्या, प्रतिशत गुने संख्या डिवाइडेड बाई सौ, ठीक है। अब कम है तो सौ में से कम करके लिखेंगे तो पंद्रह परसेंट कम है तो सौ में से पंद्रह करके लिखेंगे कम तो कितना हो जाएगा पिचासी इंटू संख्या है चौदह सौ डिवाइडेड बाई सौ, ठीक है। अब हो जाएगा आराम से, दो जीरो से सीधे सीधे दो जीरो कट जाएंगे, चौदह का मल्टीप्लाई पिचासी हो जाएगा तो चौदह पंजे सत्तर, सत्तर का जीरो कैरी का सात, ठीक है। चौदह का मल्टीप्लाई आठ से कर दो, चौदह पंजे सत्तर, चौदह छिंग चौरासी, चौदह सत्तर अठानवे, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, एक सौ बारह में जोड़ेंगे कैरी का सात तो ये हो जाएगा एक सौ उन्नीस, यानी कि ग्यारह सौ नब्बे। वह संख्या क्या है भाई, ग्यारह सौ नब्बे। ये प्रश्न का हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। सभी को समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत किसी को यहां बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि ए के पास बी से बीस परसेंट अधिक धन है, ए बी ये दो व्यक्ति हैं, बी के पास कितना धन होगा सौ, तभी तो ए के पास बी से बीस परसेंट अधिक होगा यानी कि एक सौ बीस हो जाएगा। समझ में आई ना बात? उसने बोला है ए के पास बी से बीस परसेंट अधिक धन है, तो बी के पास सौ होगा तो ए के पास बीस परसेंट अधिक होगा तो एक सौ बीस होगा ना। क्लियर है इतनी बात? फॉर्मूला फिर से लिख देता हूं, प्रतिशत गुने संख्या बट्टे सौ, ठीक है, ये आपको अच्छे से पता है। अब मेरे पास प्रतिशत कितना दिया गया है बीस, तो मैं बीस लिख लूंगा। संख्या मेरे पास कितनी है, संख्या मेरे पास सौ है, ठीक है, और बटे में कितना आ जाएगा एक सौ बीस। ये हो जाएगा सवाल खत्म। संख्या रियल में सौ थी और बढ़कर के एक सौ बीस हो गई तो एक सौ बीस आ जाएगा नीचे। अब इसको हल कर लो, सवाल खत्म। चलिए बीस से कटा दूंगा एक सौ बीस को मैं छह बार में, और छह से कटाऊंगा सौ को, तो छह कम छह कटेगा, चार बचेगा चालीस, छह छिंग छत्तीस, चार बचेगा चार ऊपर बटे में छह। इसको अगर कटाया जाएगा तो दो दूने का चार, दो त्रिक का छह कटेगा, तो सोलह पूर्णांक दो बट्टे तीन आ जाएगा। यह हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब आपको मिल गया। अब देखते हैं अगला सवाल।
अगला प्रश्न है, ये वो प्रश्न है जो सबसे ज्यादा परीक्षा में पूछा जाता है। गेहूं के भाव में 20% कमी हो जाने पर समान रुपए में कितना गेहूं अधिक मात्रा में मिला जा सकता है, लिया जा सकता है, खरीदा जा सकता है, कुछ भी कह सकता है। अब देखो इसमें क्या करना है आपको, मैं यहां पे जो लिख रहा हूं उसे याद रखना। सौ, सौ में क्या करेंगे, गुने कमी, सौ गुने कमी वृद्धि, कमी होगी तो कमी और वृद्धि होगी तो वृद्धि, दोनों में से जो चीज दे रखी है वो ले लेंगे। ठीक है, सौ में गुना कर देंगे, कमी है तो कमी का, वृद्धि है तो वृद्धि का, बटे में सौ, माइनस है तो माइनस करेंगे, यदि प्लस है तो प्लस करेंगे, वृद्धि है तो प्लस करेंगे, कमी है तो माइनस करेंगे। ठीक है, क्लियर हो गई ना बात। अब प्रश्न को कर लीजिए, आंसर आ गया। गेहूं के भाव में 20% कमी हो गई तो 100 लिखिए इंटू कमी हो गई ना, जब कमी हो गई है कितने की, 20 की कमी है तो 20 की कमी है तो 20 लिखिए, कमी दे रखी है तो कमी लिखेंगे, वृद्धि दे रखी है तो वृद्धि, बटे में आ जाइए। 100 में से माइनस करेंगे, याद रखना 100 में से माइनस करेंगे, अगर कमी है तो माइनस, वृद्धि है तो प्लस, तो 100 में से हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, कितना माइनस करेंगे, 20। ठीक है, चलो 100 गुने 20 2000 हो जाएगा, 100 में से माइनस कर देंगे 20 तो 80 हो जाएगा, और जीरो से जब जीरो कट जाएगा तो 200 बचेगा, 8 से 200 में डिवाइड देना है, आठ दूनी का 16, चार बचेगा 40, आठ पंजे 40, यानी कि 25%। बोला था गेहूं के भाव में 20% कमी हो जाने पर समान रुपए में कितना गेहूं अधिक मात्रा में लिया जा सकता है, 25% गेहूं अधिक मात्रा में लिया जा सकता है। ये हो जाएगा प्रश्न का सही जवाब। तो प्रश्न को आपने देख लिया, समझ में आ गया तो एक लाइक और एक शेयर तो बनता है भाई, इतना काम कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।